हेलो ऑल, इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे मैनेजर का कमीशन प्रॉफिट पे। लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था कि मैनेजर को अगर सेल पे कमीशन मिलेगा तो कैसे कमीशन कैलकुलेट होगा। डायरेक्टली आप सेल पे कैलकुलेट कर लोगे, और सेल भी नेट सेल होती है, ग्रॉस सेल नहीं होती है। सेल्स में से आप सेल्स रिटर्न घटाते हो, फिर आपकी नेट सेल आती है, उस पर कमीशन निकाल लो स्ट्रेट फॉरवर्ड। इस लेक्चर में हम करेंगे मैनेजर का कमीशन अगर प्रॉफिट पे है तो हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो पहली बात तो मैनेजर को कमीशन क्यों दिया जाता है? देखो, मैनेजर को अगर कमीशन दिया जाता है तो मैनेजर्स बिजनेस संभालते हैं, और अगर उनको प्रॉफिट पे कमीशन दे दिया जाएगा तो मैनेजर क्या कोशिश करेंगे, आपका ज्यादा ज्यादा प्रॉफिट हो, और जब ज्यादा ज्यादा प्रॉफिट होगा तो मैनेजर का कमीशन भी ज्यादा होगा। तो ये इस तरीके से मैनेजर्स को मोटिवेट करने के लिए उनको प्रॉफिट पे कमीशन दिया जाता है, और वो Net Profit पे कमीशन दिया जाता है। अब वो Net Profit कैसे, किस किस तरीके से कहाँ पे आता है ये चीज देखो। आप अगर trading and profit and loss account बनाते हो तो यहाँ पे सेल्स आता है, यहाँ पे ग्रॉस प्रॉफिट आता है, और फिर ग्रॉस प्रॉफिट को आप यहाँ लिखते हो, और यहाँ पे Net Profit आता है। ठीक है, तो जो Net Profit आता है आप क्या करोगे, सारी जो इनकम है यहाँ की और सारे जो एक्सपेंसेस हैं उनके घटाने के बाद जो अमाउंट आएगी वो अमाउंट आप अभी लिखोगे नहीं। क्यों नहीं लिखोगे? क्योंकि उस पर आपको मैनेजर का कमीशन घटाना है, और उस मैनेजर कमीशन को आपको यहीं दिखाना है प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर। Manager's Commission यहाँ दिखाना है आपको। तो मान लो आपका ग्रॉस प्रॉफिट है एक लाख पचास हजार, ठीक है, और आपकी अदर इनकम वगैरह जो होती है, रेंट रिसीव्ड, इंटरेस्ट रिसीव्ड, ये सब कितनी है आपकी, एक लाख है। ठीक है, और आपके जो एक्सपेंसेस यहाँ पे कितने हो जाएँगे, एक लाख चालीस हजार। तो ये मैंने मान लिया है कि जीपी इतना है और इनकम इतनी है, बाकी सेल्स के अलावा और एक्सपेंसेस इतने हैं। तो आपका Net Profit अगर आप रफ में निकालोगे तो कितना आएगा, एक पचास और एक लाख कितना होता है, दो लाख पचास हजार। और दो लाख पचास हजार में से आप ये एक चालीस घटा दोगे तो आपका कितना प्रॉफिट आ जाएगा, एक लाख दस हजार। ठीक है, तो ये जो प्रॉफिट है नॉर्मली हम क्या लिख देते हैं, डायरेक्टली लिख देते हैं। कहाँ पे लिख देते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं। लेकिन अभी हमें तो इस पे मैनेजर का कमीशन कैलकुलेट करना है। ठीक है, तो इस प्रॉफिट पे, ये जो प्रॉफिट आप निकालते हो इसको आप रफ में लिख लोगे, इस पे आप मैनेजर कमीशन कैलकुलेट करोगे। ठीक है, मान लो दस परसेंट कमीशन है। ठीक है, तो अगर दस परसेंट कमीशन है <clears throat> तो इस पे कमीशन कितना हो जाएगा, ग्यारह हजार हो जाएगा। ठीक है, तो आप मैनेजर कमीशन यहाँ पे ग्यारह हजार लिखोगे और ये जो अमाउंट एक लाख दस हजार आई है इससे ग्यारह हजार घटा दोगे तो आपका यहाँ पे आखिर में Net Profit आप कितना दिखाओगे, नाइन्टी नाइन थाउजेंड। ठीक है, तो हम Net Profit कैलकुलेट करते हैं और Net Profit को रफ में क्या लिख के उस पर कमीशन निकालते हैं और फिर कमीशन को हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर लिखते हैं और उस प्रॉफिट पे फिर मैनेजर के कमीशन को घटा के फिर जो अमाउंट आती है वो Final Net Profit होता है। तो इस तरीके से हम मैनेजर कमीशन को कैलकुलेट करते हैं जब वो प्रॉफिट पे होता है। अब इसमें दो चीजें आती हैं, इसमें दो चीजें आती हैं। एक तो हम मैनेजर कमीशन की अमाउंट निकालते हैं, ठीक है, फिर उसको हम कैसे शो करते हैं प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट के अंदर। तो पहले तो हम अमाउंट कैसे निकालेंगे वो देखेंगे और उसके बाद हम उसका ट्रीटमेंट देखेंगे। ट्रीटमेंट का मतलब क्या होता है, उसको पीएल अकाउंट में और बैलेंस शीट में आप कैसे शो करोगे। ठीक है, जैसे कि आप डेप्रिसिएशन का आपने चैप्टर पढ़ा है, डेप्रिसिएशन के अंदर दो चीजें करते हो आप, एक तो डेप्रिसिएशन की अमाउंट निकालते हो और फिर उसकी जनरल एंट्री क्या होती है, वो ट्रीटमेंट क्या होता है। ठीक है, इस तरीके से मैनेजर के कमीशन में भी हम यही काम करेंगे। पहले तो हमें अमाउंट निकालनी होती है कि मैनेजर के कमीशन की अमाउंट कितनी आएगी और फिर उसे कहाँ शो करना है, वो तो नॉर्मली इजी काम है। तो मैनेजर कमीशन जब निकाला जाता है तो हमेशा उसमें ध्यान रखना, दो वर्ड होते हैं जो आपको बहुत ध्यान से नोट करने हैं, Manager commission on net profit before charging, ये जो बिफोर वर्ड लिखा हुआ है वहां पे, ठीक है, या फिर आफ्टर लिखा हुआ है। ठीक है, तो ये जो दो वर्ड अगर आपको दिखेंगे तो इन दोनों को आपको हाईलाइट करना है, क्योंकि इन्हीं में छुपा हुआ है वो तरीका कि मैनेजर का कमीशन आप कैसे निकालोगे। तो हमने अभी देखा था मैनेजर कमीशन हमारा निकल के, सॉरी प्रॉफिट निकल के आया था एक लाख दस हजार रुपए। ठीक है, तो आपका Net Profit निकल के आया एक लाख दस हजार रुपए। और मान लो मैनेजर का कमीशन कितना परसेंटेज है, टेन परसेंट है ऑन Net Profit. ठीक है, तो इस प्रॉफिट पे देखो, manager commission on net profit before charging such commission, तो Net Profit में से हम क्या घटाएंगे, मैनेजर का कमीशन घटाएंगे।
तो इन्होंने क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, मैनेजर कमीशन को कैलकुलेट करना है उस प्रॉफिट पे जो कि बिफोर चार्जिंग सच कमीशन, इस कमीशन को चार्ज करने से पहले का प्रॉफिट कितना था, वो तो एक लाख दस हजार था। तो इस एक लाख दस हजार पे हम मैनेजर का कमीशन निकालेंगे। तो एक लाख दस हजार का दस परसेंट कितना होता है, ग्यारह हजार रुपये। ठीक है, तो फिर यहाँ पे जो अमाउंट आएगी नाइन्टी नाइन थाउजेंड रुपीज, ये आप प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में सबसे आखिर में दिखाओगे, और इसको हम क्या बोल सकते हैं, profit after commission. Profit after commission बोलो या प्रॉफिट आफ्टर Manager's Commission बोलो, और इसको हम बोल सकते हैं net profit after manager commission. ठीक है, तो यानी कि अगर बिफोर चार्जिंग जो प्रॉफिट है, बिफोर चार्जिंग जो प्रॉफिट है उस पर आपको कमीशन निकालना है, तो कुछ नया नहीं है, सीधा का सीधा जो अमाउंट not Net Profit निकल के आएगा उस पर कमीशन निकालो डायरेक्टली दस परसेंट, और उसको मैनेजर कमीशन मान लो। ठीक है, तो इस तरीके से हम इसकी अमाउंट निकाल लेंगे। यहाँ पे मैनेजर कमीशन की अमाउंट क्या आएगी, ग्यारह हजार रुपये आएगी। ठीक है, लेकिन अगर दिया हुआ है कि मैनेजर के कमीशन को निकालना है किस Net Profit पे, जो कि मैनेजर कमीशन निकालने के बाद जो Net Profit आएगा उस पे, तो अब इसमें आप कमीशन की अमाउंट कैसे निकालोगे, तो इसमें क्या करना है, एक नया काम करना है आपको। तो Net Profit यहाँ पे कितना था, एक लाख दस हजार रुपये। ठीक है, इसमें आपको क्या निकालना है, मैनेजर कमीशन। ठीक है, तो मैनेजर कमीशन यहाँ पे कैसे निकालना है, अगर आफ्टर चार्जिंग वर्ड है, आफ्टर चार्जिंग वर्ड है तो कैसे निकालोगे, आपको क्या करना है, एक लाख दस हजार तो बिफोर चार्जिंग है, इंटू दस परसेंट करोगे, लेकिन यहाँ पे सौ नहीं लिखोगे, नीचे सौ में वो परसेंटेज जोड़ दोगे। ठीक है, तो कितना हो जाएगा, एक लाख दस हजार इंटू दस बटे एक सौ दस, ये हो जाएगा। ये चीज ऐसे कैलकुलेट हो जाएगी। और मैनेजर का कमीशन कितना निकल के आएगा, दस हजार निकल के आएगा। ठीक है, तो मैनेजर का कमीशन यहाँ पे इस तरीके से दस हजार निकल के आया, और प्रॉफिट आफ्टर कमीशन कितना होगा, net profit after manager commission कितना आएगा, यहाँ पे आएगा एक लाख।
ठीक है, अब यहाँ पे देखो एक काम की चीज सुनो। यहाँ पे क्या बोला है, मैनेजर कमीशन और net profit after charging such commission, यानी कि मैनेजर को दस परसेंट का प्रॉफिट, दस परसेंट का कमीशन मिलेगा उस प्रॉफिट पे जो कि कमीशन को काटने के बाद आया है। ठीक है, कमीशन को काटने के बाद कौन सा प्रॉफिट आया है, कमीशन को काटने के बाद देखो ये वाला प्रॉफिट आया है एक लाख रुपए, है ना। तो यानी कि यहाँ पे ये क्या बोल रहा है, यहाँ पे ये बोल रहा है कि इस वाले प्रॉफिट का दस परसेंट कमीशन है, है ना। Manager commission ten percent on net profit after charging such commission. तो आफ्टर चार्जिंग सच कमीशन एक लाख है, इसका दस परसेंट देख लो कितना होता है, दस हजार होता है। ठीक है, तो यानी कि यहाँ पे आफ्टर चार्जिंग का मतलब क्या है कि उस मैनेजर कमीशन को घटाने के बाद जो अमाउंट आएगी उस पे कमीशन निकालना है, और वो तो हमें अभी पता ही नहीं है। तो जब वो पता नहीं है तो उसको कैसे कैलकुलेट करते हैं, यहाँ परसेंटेज को हम सौ में जोड़ देते हैं। तो ये इसमें समझने वाली बात है, यानी कि जो ऊपर वाला आपका केस था, ऊपर वाला आपका केस था, ये जो ऊपर वाला केस था, आपको एक लाख दस हजार रुपये प्रॉफिट वो निकालना था कमीशन। ठीक है, एक लाख दस हजार रुपये कमीशन निकालना था, आपने सीधे सीधे ग्यारह हजार रुपये निकाल लिया, क्योंकि ये एक लाख दस हजार क्या है, ये है net profit before charging such commission, तो इस पे निकाल लिया। लेकिन यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे क्या करना है, उस Net Profit पे कमीशन निकालना है जो, जो उस कमीशन के बाद का प्रॉफिट है। तो इस कमीशन के बाद का प्रॉफिट तो ये हो गया आपका। ठीक है, तो इस पे, इस पे देखो दस परसेंट बैठा, ये एक लाख का दस परसेंट दस हजार होता है। ठीक है, तो जब भी इस तरीका का केस होता है तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे जब परसेंटेज निकालते हैं तो नीचे सौ में वो परसेंटेज जोड़ देते हैं। ठीक है, तो ये होता है बिफोर चार्जिंग और आफ्टर चार्जिंग। और जब भी मैनेजर कमीशन की बात होती है प्रॉफिट पे, आपको ये बिफोर और आफ्टर वर्ड ध्यान रखना है। तो बिफोर में तो नॉर्मली सिंपली कैलकुलेट कर दोगे, प्रॉफिट में दस परसेंट दस बटे सौ कर दोगे। लेकिन अगर आफ्टर चार्जिंग सच कमीशन जो प्रॉफिट है उस पर अगर आपको मैनेजर का कमीशन निकालना है तो वो जो परसेंटेज आप निकालोगे एक लाख दस हजार इंटू दस बटे सौ नहीं करोगे, सौ में वो परसेंटेज ऐड कर दोगे। तो दस बटे एक सौ दस कर दिया था हमने यहाँ पे, जैसे किया था। ये जो हमने कैलकुलेट किया है, ये, ये ऐसे ही तो कैलकुलेट किया है। <clears throat> ठीक है, तो इस तरीके से हमने क्या किया, हमने मैनेजर के कमीशन की अमाउंट निकालना सीख लिया। और अमाउंट निकालने में सिर्फ दो ही पॉइंट काम के हैं, या बिफोर चार्जिंग लिखा हुआ है वहां पे, या फिर आफ्टर चार्जिंग लिखा हुआ है। ठीक है, तो ये चीज आपको नोट करनी है। और जब भी बिफोर चार्जिंग लिखा हो बिफोर पे अंडरलाइन कर लो, और जब भी आफ्टर चार्जिंग लिखा हो तो आफ्टर वर्ड पे हाईलाइट कर लो। अब जो अमाउंट हमारी निकल के आई उसको हम फाइनल अकाउंट्स के अंदर कैसे शो करेंगे? सेम वही ट्रीटमेंट है इसको शो करने का। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के अंदर आप क्या करोगे, टू मैनेजर कमीशन लिख दोगे। ठीक है, पहले वाले केस में कितना आया था, पहले वाले केस में आपका कमीशन आया था ग्यारह हजार रुपये। ठीक है, बिफोर चार्जिंग है अगर तो, और अगर आफ्टर चार्जिंग है तो आप क्या लिख दोगे, दस हजार रुपये, क्योंकि आफ्टर चार्जिंग वाला जो कैलकुलेशन की थी उसमें कमीशन दस हजार निकल के आया था। ऐसे ही फिर लाइबिलिटी में आप लिख दोगे, अगर बिफोर चार्जिंग है तो ग्यारह हजार निकल के आएगा तो यहाँ ग्यारह हजार लिख दोगे बैलेंस शीट के अंदर, और अगर आफ्टर चार्जिंग है तो आपका दस हजार निकल के आएगा तो यहाँ पे दस हजार लिख दोगे। ठीक है, तो बिफोर चार्जिंग है और आफ्टर चार्जिंग है दोनों का अमाउंट फर्क होगा, तो आपको देखना है क्वेश्चन के अंदर कि बिफोर चार्जिंग लिखा हुआ है कैलकुलेशन में या फिर आफ्टर चार्जिंग लिखा हुआ है। अब इनको समझने का एक और तरीका क्या है, एडजस्टमेंट की चीजों को हम दो इफेक्ट देते हैं, एक तो हम देते हैं डेबिट इफेक्ट और एक देते हैं हम क्रेडिट इफेक्ट। अब देखो यहाँ पे देखो आपने मैनेजर कमीशन को प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में लिखा है, इसका मतलब क्या है, आपने यहाँ पे इसको डेबिट इफेक्ट दे दिया है, इसको आपने यहाँ पे डेबिट इफेक्ट दिया है। और यहाँ आपने लाइबिलिटीज में लिखा है तो लाइबिलिटीज में सारी चीजें क्रेडिट होती हैं, तो यहाँ आपने इसको क्या दे दिया है, आपने इसको क्रेडिट इफेक्ट दे दिया है। तो इस तरीके से आपने इसको डेबिट इफेक्ट भी दे दिया और क्रेडिट इफेक्ट भी दे दिया। तो या तो आप ग्यारह हजार ग्यारह हजार दोनों लिख, दोनों तरफ लिखोगे, और अगर आफ्टर चार्जिंग लिखा हुआ है वहां पे वर्ड तो आप क्या लिखोगे, दस हजार दस हजार दोनों तरफ, दोनों, दोनों, दोनों जगह लिखोगे, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में और लाइबिलिटी साइड में। तो अब प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में जब आपने मैनेजर कमीशन लिख लिया तो फिर आप यहाँ पे टू Net Profit निकालोगे दोबारा से, वो जो पहले प्रॉफिट कैलकुलेट किया था उसमें मैनेजर कमीशन को घटाने के बाद जो अमाउंट आएगा वो आपका एक्चुअल Net Profit होगा। तो ये था आपका ट्रीटमेंट मैनेजर को कमीशन अगर दिया जाता है प्रॉफिट पे। और लास्ट वीडियो में हमने एक और चीज सीखी थी, मैनेजर को कमीशन अगर सेल्स पे दिया जाता है तो हम उसको कैसे कैलकुलेट करते हैं, वो थोड़ा सिंपल है कैलकुलेट करना, बट वो आपके सिलेबस में नहीं है, बट अगर अचानक से क्वेश्चन आ जाए तो आप कैसे करोगे, आपको उसके लिए रेडी रहना चाहिए। So that is it for this lecture, thank you.